नमस्कार, मैं हूं अदिति सिंह। बाढ़ को रोकने का इंतजाम अगर सरकारें मिलकर अभी नहीं करेंगी तो आगे और कितना नुकसान हो सकता है, इसका एक अंदाजा हमने आपके लिए निकाला है। हमने ये पता किया है कि उन्नीस सौ तिरपन से लेकर 2020 तक क्या नुकसान बाढ़ ने किया है। राष्ट्रीय बाढ़ आयोग के अनुसार देश में 4 करोड़ हेक्टेयर का इलाका बाढ़ की चपेट में आता है। उन्नीस सौ तिरपन से 2020 के बीच 46 करोड़ हेक्टेयर की भारत की जमीन बाढ़ से प्रभावित हो चुकी है। यानी सड़सठ साल में भारत के भौगोलिक इलाके से 14 करोड़ हेक्टेयर ज्यादा जमीन देश की बाढ़ के कारण प्रभावित हुई है। छह दशक में बाढ़ ने भारत के 24 करोड़ हेक्टेयर के इलाके को पूरी तरह बर्बाद कर दिया है। इस तरह के आंकड़े बताते हैं कि सत्तासी हजार छह सौ बासठ करोड़ रुपए का सिर्फ इलाका ही बाढ़ से सड़सठ सालों में बर्बाद हो चुका है। उन्नीस सौ तिरपन से 2020 के बीच बाढ़ ने भारत में 77 करोड़ घरों को नुकसान पहुंचाया। इसका मतलब आर्थिक तौर पर देखें तो सड़सठ वर्ष में बाढ़ से तिरालीस हजार सात सौ सत्रह करोड़ रुपए की सिर्फ घर तबाह हुए हैं, बह गए हैं। इतनी तबाही तब हुई जब सड़सठ साल के दायरे में देश की आबादी कम थी, जब देश में घर आज के मुकाबले काफी कम थे। आज आबादी भी ज्यादा है, मकान भी ज्यादा है। सोचिए अगर अब भी बाढ़ प्रबंधन का काम सरकारों ने मिलकर नहीं सुधारा तो आगे क्या होगा। बाढ़ और जल सैलाब के बीच बड़ा सवाल ये भी है कि आखिर कब तक समय-समय पर आने वाली आपदा बताकर अपनी जिम्मेदारियों से बचा जाएगा। कब तक यूं ही रेस्क्यू के भरोसे रहेगी जिंदगी। बाढ़ की बदनसीबी झेलते लोगों के बीच वो खुशनसीब ही हैं जो सही सलामत बच गए हैं। अब तो ये नौबत आन पड़ी है कि बाढ़ से बचे तो लाखों पाए। कहीं पर एनडीआरएफ तो कहीं पर कोस्ट गार्ड देवदूत बन लोगों की जान बचा रहे हैं, तो कई लोगों ने इसी बाढ़ के चपेट में आकर अपनी जान भी गंवा दी है। महाराष्ट्र में नवासी लोगों की जान अब तक जा चुकी है। असम में एक सौ बानवे लोगों की मृत्यु अब तक बाढ़ और लैंडस्लाइड से हुई है। गुजरात में उनहत्तर नागरिकों की मौत की वजह बाढ़ बनी है। मध्य प्रदेश में भी छियासठ लोगों की मृत्यु हो चुकी है। पिछले सड़सठ साल में बाढ़ की वजह से भारत में एक लाख से ज्यादा नागरिक और साठ लाख से ज्यादा पशुओं की जिंदगी बह चुकी है, खत्म हो चुकी है। बाढ़ के कारण अब तक के कुल नुकसान को देखें तो सत्तासी हजार छह सौ बासठ करोड़ का इलाका और जमीन, तिरालीस हजार सात सौ सत्रह करोड़ के घर, एक लाख चालीस हजार करोड़ के पुल और सड़कों को बाढ़ पिछले छह दशक में बर्बाद कर चुकी है।
उन्नीस सौ तिरपन से 2020 तक बाढ़ से हुई तबाही के आंकड़े बताते हैं कि 210 करोड़ लोगों की आबादी अब तक पानी के कारण प्रभावित हुई है, यानी मौजूदा आबादी से भी 80 करोड़ ज्यादा की आबादी अब तक बाढ़ की चपेट में आ चुकी है। बाढ़ में एक फीसदी का इजाफा देश के आर्थिक विकास को करीब तीन फीसदी पीछे कर देता है, ये नीति आयोग की रिपोर्ट कहती है। फिर भी क्यों नहीं बाढ़ के प्रबंधन को मजबूत किया जाता है, जिससे देश को तीन फीसदी की आर्थिक चोट पहुंचने वाली बीमारी का इलाज हो जाए। इसका नतीजा आम आदमी और बच्चों को उठाना पड़ता है। हर साल बाढ़ से कई घर तबाह हो जाते हैं और कई लोग इसमें अपनी जान भी गंवाते हैं। अभी के हालात बताते चले तो बारिश के कारण गुजरात में 138 मार्ग यानी रास्ते बंद कर दिए गए हैं। वलसाड जिले में कुल 30 रूट बंद हैं, जबकि नवसारी जिले को जोड़ने वाले 16 रास्ते बंद हो गए हैं। बाढ़ में एक फीसदी का इजाफा आर्थिक विकास को करीब तीन फीसदी पीछे कर देता है। इसके अनुसार अगर देखते चले तो अब तक सड़सठ सालों में हमारा देश आर्थिक विकास को लेकर कितना पीछे पहुंच चुका है।